नमस्कार दोस्तों, टारगेट टाइम सभी के एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों एक बार फिर से ICMR के द्वारा भर्ती विज्ञापन आ चुका है। इसमें TECHNICAL OFFICER, STAFF NURSE और PROJECT ASSISTANT के लिए पोस्ट रहने वाला है। प्रोजेक्ट के बेसिस पे भर्ती होने वाला है। भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर पाएंगे। और ये भर्ती विज्ञापन JODHPUR राजस्थान से जारी हुआ है। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। आप हमसे Telegram channel भी में जुड़ सकते हैं, वहां से आपको ये नोटिफिकेशन का पीडीएफ और एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। आपको ऑफलाइन तरीके से आवेदन करना होगा, उसके लिए एप्लीकेशन फॉर्म हमारे Telegram channel से आप डाउनलोड कर पाएंगे। Telegram channel में जुड़ने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप डायरेक्टली ज्वाइन हो पाएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। नेम ऑफ द पोस्ट में देख सकते हैं आप, पहला जो पोस्ट है TECHNICAL OFFICER, PROJECT TECHNICAL OFFICER के लिए रहेगा। एक ही पोस्ट शामिल है। बत्तीस हज़ार रुपये पर मंथ आपकी सैलरी रहने वाली है। क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो ग्रेजुएट होना ज़रूरी है लाइफ साइंस सब्जेक्ट के साथ, साथ में आपके पास फाइव ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए या फिर आपके पास मास्टर डिग्री है तो भी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। और एज लिमिट में थर्टी ईयर्स तक रखा गया है। और आपका जो सिलेक्शन होगा इंटरव्यू या रिटन टेस्ट के माध्यम से होगा। और आपका जो एग्ज़ाम होने वाला है तीस सॉरी तीन दस दो हज़ार बाईस, तीन अक्टूबर को होगा। और इसमें रिपोर्टिंग का जो टाइमिंग है साढ़े नौ से साढ़े दस बजे आपको उधर रिपोर्टिंग करना होगा। नेक्स्ट पोस्ट की बात कर लेते हैं तो STAFF NURSE के लिए रहने वाला है, फीमेल के लिए, और एक ही पोस्ट शामिल है इसमें एससी कैटेगरी के लिए। इकतीस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ इसमें सैलरी रहने वाली है। क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो डिप्लोमा होना चाहिए आपके पास जीएनएम, या फिर आपके पास इसी फील्ड में अदर कोई डिग्री डिप्लोमा है तो भी आप अप्लाई कर पाएंगे। साथ में आपके पास किसी भी स्टेट में आपके नर्सिंग काउंसिल में रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है। और थर्टी ईयर्स तक के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर पाएंगे। तीन दस दो हज़ार बाईस को आपका एग्ज़ाम होगा, साढ़े नौ से साढ़े दस बजे आपको उधर रिपोर्टिंग करना होगा। नेक्स्ट जो पोस्ट है सीनियर PROJECT ASSISTANT के लिए रहेगा। एक पोस्ट शामिल है इसमें, सत्रह हज़ार रुपये पर मंथ इसमें सैलरी रहने वाला है। क्वालिफिकेशन में ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है, साथ में आपके पास फाइव ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। यदि आपके पास ग्रेजुएट है तो भी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। और टू इयर्स का diploma sorry two years experience भी मांगा इसमें। और ट्वेंटी एट ईयर्स तक के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर पाएंगे। और तीन दस दो हज़ार बाईस को आपका रिटन टेस्ट या इंटरव्यू होगा, साढ़े दस से साढ़े ग्यारह बजे आपको उधर रिपोर्टिंग करना होगा। अप्लाई करने के लिए दोस्तों आपको ऑफलाइन आवेदन करना होगा। The eligible candidate willing to apply for the above mention post may be download the application form The website of ICMR, आपको ICMR के वेबसाइट में एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। ये वेबसाइट दिया हुआ है, इस वेबसाइट के माध्यम से आप आवेदन एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर पाएंगे या फिर आप डायरेक्टली हमारे Telegram channel से भी डाउनलोड कर पाएंगे। Telegram channel में जुड़ने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा, वहां से आप इजी तरीके से इसको डाउनलोड कर पाएंगे। और इसको आपको डायरेक्टली इंटरव्यू में शामिल होना होगा तीन दस दो हज़ार बाईस को। साथ में क्या-क्या ले जाना है वो देख लेते हैं। The candidate shall be bring the filled application form आपको ले जाना होगा, साथ में along with all document in support, जो डॉक्यूमेंट आप अटैच करेंगे जो इसमें ज़रूरी है वो सारे डॉक्यूमेंट आपको ले जाना होगा। और proof of date of birth, qualification के सारे सर्टिफिकेट, एक्सपीरियंस है तो भी आपको एक्सपीरियंस भी ले जाना होगा। साथ में रिसेंट पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो आपको ले जाना होगा और आपको डायरेक्टली इंटरव्यू में शामिल होना होगा। और इंटरव्यू में वहाँ के जो अधिकारी होंगे चेक करेंगे, आपके डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करेंगे। जो जो कैंडिडेट एलिजिबल होंगे उन्हीं का इंटरव्यू होगा इसमें। और आपको National Institute for Implementation Research on Non Communicable Disease NIIRNCD Jodhpur Rajasthan में आपको इंटरव्यू के लिए पहुंचना होगा आपके रिपोर्टिंग टाइम इंटरव्यू डेट पे। तो दोस्तों जानकारी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। और Telegram channel में जुड़ने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा, वहां से आप डायरेक्टली ज्वाइन हो पाएंगे। Thank you.